जिले के सनावत थाना शेत्र के अंतरगत ग्राम आली खुर्द में एक लुटेरी दुलहन अपने सस्वराल में 1000 रुपे की नगदी और जेवरात लेकर फरार हो गई जिसकी शिकायत लेकर लड़के के परीजन पुलिस अधिक्षक कारेले पहुंचें और उचित कारवाही की मांग की बताया जा रहा है अली खुर्द गाउ के यश्वन्त की बामखल निवासी जोती के साथ 31 दिसंबर 2022 को बढ़भा कोर्ट से शादी हुई और पाश दिन रहने के बाद लुटेरी जोती घर से नगदी जेवरात लेकर फरार हो गई जबके पिडिक परिवार शिकायती आवेदन लेकर पुलिस अधिक्षक कारेले पहुचा और नियाय की गुहार लगाई इस तोरण पिडिक पक्ष ने बताया कि उनके साथ शादी के नाम पर लूट की गई जिसकी जाच करके आरोपियों को उनके मुकाम तक पहुचाने में पुलिस उनकी साहता करेंगे डिज़ियाना न्यूस निमार खरकौर पार की पलपल की खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चेनल डिज़ियाना निमार को सब्क्राइब जरूर करें